नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 3ds Max tutorial के नेक्स्ट लेसन में। इस लेसन में आज आपको बताने वाला हूँ अलोंग विद एक्सिस के अकॉर्डिंग आप extrude कैसे कर सकते हैं, extrude along with axis. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मान लो मेरे पास एक बॉक्स है, मैं एक यहाँ पे बॉक्स लेता हूँ और मैं इसमें थोड़ा सेगमेंट प्रोवाइड करता हूँ, कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे सेगमेंट देता हूँ, कुछ ऐसे। अब मैंने क्या किया, राइट क्लिक करके मैं कन्वर्ट करता हूँ इसे एडिटेबल पॉली में, और पॉली में करने के बाद मैं क्या करता हूँ, मैं किसी भी एक डायरेक्शन में चला जाता हूँ। मैं यहाँ पे लेफ्ट व्यू में चला जाता हूँ कुछ ऐसे, और मैं क्या करता हूँ, स्प्लाइन की हेल्प से, लाइन की हेल्प से मैं यहाँ से एक लाइन बनाता हूँ, कोई भी इस टाइप की लाइन, कोई भी लाइन कुछ ऐसे, और इसको मैं थोड़ा सा स्मूथ कर देता हूँ। ये मैंने यहाँ से सेलेक्ट किया, इसको मैं स्मूथ फिलेट से भी कर सकता हूँ या फिर मैं इसको स्मूथ बीजियर बना के भी कर सकता हूँ। अब बीजियर बनाने के बाद मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और इन हैंडल की हेल्प से मैं इसको हल्का सा मूव करता हूँ ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ वे में आपका यहाँ पे आ जाए, कुछ ऐसे, कुछ इस तरीके से। ये मैंने यहाँ पे इसको देखो स्मूथ किया कुछ इस तरीके से। उसके बाद अब करना क्या है आपको, मैं पर्सपेक्टिव व्यू में जाता हूँ, यहाँ पे कुछ मान लो कोई भी शेप आप बना सकते हो, और मैंने यहाँ पे ये वाला ऑप्शन बनाया, तो मैं यहाँ पे फ्रंट में जाके इसको थोड़ा सेंटर में कर लेता हूँ ऐसे, कुछ ऐसे। अब सिंपली आपको करना क्या है, मैं चाहता हूँ कि मान लो मैंने ये वाला पोर्शन सेलेक्ट किया, इसको मैं extrude करना चाहता हूँ। अगर आप नॉर्मल extrude करेंगे तो ये कुछ इस तरीके से extrude होगा, बिल्कुल स्ट्रेट, बट मैं चाहता हूँ इस फेस के अकॉर्डिंग इसे extrude करना। तो मेरे पास एक यहाँ पे कमांड होती है, अगर मैं इसको ओपन करूँ, यहाँ पे एक होती है extrude along spline, कि आप extrude करना चाहते हो अलोंग spline, तो आप यहाँ पे extrude along spline पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आते हैं। सबसे पहले सेगमेंट, then taper amount, ऊपर आप पढ़ सकते हैं, टेपर, कर्व, ट्विस्ट। सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है पिक spline पे। पिक spline पे क्लिक करें और इस spline को आप सिलेक्ट कर लें, तो वो उस spline के अकॉर्डिंग आपका वहां पे, अ, extrude हो जाएगा। अगर आपको इसे स्मूथ करना है तो आप इसकी स्मूथनेस इंक्रीज कर सकते हैं कुछ इस तरीके से।
जितना आप इंक्रीज करेंगे इसके सेगमेंट तो आप उतना ही उसके अंदर स्मूथनेस आएगी। ये होता है टेपर। आप इसे टेपर करना चाहते हैं तो आप टेपर कर सकते हैं, कुछ ऐसे, वो आपका टेपर की तरह इफेक्ट करेगा, रिएक्ट करेगा। अगर आप इस तरीके से टेपर करना चाहते हैं तो इस तरीके से भी आप इसे टेपर कर सकते हैं। उसके बाद टेपर को कर्व कर सकते हैं। अगर आप कर्व करते हैं तो टेपर को आप इस तरीके से कर्व कर सकते हैं। क्लियर। उसके बाद है ट्विस्ट। अगर आप ट्विस्ट करना चाहते हैं तो आप इसे ट्विस्ट कर सकते हैं, वो कुछ इस तरीके से आपका ट्विस्ट हो जाएगा। अब ट्विस्ट के अंदर जितने आपके सेगमेंट रहेंगे उतना ही वो अच्छे से ट्विस्ट करेगा, जितने सेगमेंट उसी के अकॉर्डिंग वो उतने अच्छे से ट्विस्ट करेगा, कुछ इस तरीके से। ट्विस्टिंग को हटा देता हूँ। उसके बाद है ये वाला option extrude along spline align. अगर आपने इसको चेक कर दिया तो आप यहाँ से देख सकते हैं, आप किसी भी डिग्री पे आप इसे अलाइन कर सकते हैं कि किस डिग्री पे मेरे को चाहिए। शेप वही रहेगी जो आपकी स्प्लाइन की है, तो वो चेंज कर देगा किस साइड आप इस चीज को चाहते हैं। और यहाँ से अगेन आप चूज कर सकते हैं कि मेरे को स्प्लाइन कौन सी चाहिए। मान लो मैंने ये किया। अब मान लो मैं एक और एग्जाम्पल के साथ अगर आपको इस चीज को समझाऊं तो मान लो मेरे पास एक सिलेंडर है यहाँ पे, ये मैंने कुछ भी सिलेंडर लिया है यहाँ पे। अब सिलेंडर पे मैंने फ्रंट में गया और या लेफ्ट में जाता हूँ सिलेंडर पे, और मैंने एक स्प्लाइन की हेल्प से, लाइन की हेल्प से यहाँ से एक लाइन लगाई कुछ इस तरीके से, कुछ ऐसे वन प्रेस किया और इसको मैंने थोड़ा सा बीजियर बना दिया और इसको मैं थोड़ा सा स्मूथ कर लेता हूँ यहाँ से, कुछ इस तरीके से स्मूथनेस मैं इसमें प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि मेरा जो इफेक्ट आए वो थोड़ा स्मूथ आए। इसको मैं उसकी हेल्प से भी कर सकता था, फिलेट की हेल्प से, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से इस चीज़ को करना चाहते हैं। मान लो मैंने कुछ इस तरीके से इस शेप को लेके आया मैं यहाँ पे, और भी स्मूथनेस देना चाहते हैं और भी आप अच्छे से इस चीज़ को यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, कुछ ऐसे। उसके बाद आप इसको सेलेक्ट करें। अब आप देखें, देखो ये यहाँ पे ऐसे है, लेफ्ट में जाके या फ्रंट में जाके आप इसको सेलेक्ट करें और इसको यहाँ पे ले आए। अब क्या कर सकते हैं, आप इसको सेलेक्ट करें, right click, convert to editable poly, और इसके इस फेस को सिलेक्ट करके आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं extrude along spline, और आप इस स्प्लाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लो आप स्प्लाइन को सिलेक्ट करना चाहते हैं, इस पे क्लिक करें और इस पे क्लिक करें, देखो आप इस तरीके से इस चीज को सिलेक्ट कर सकते हैं। वो पार्ट आपका एज it is extrude हो जाएगा और जितना आप यहाँ पे सेगमेंट देंगे उतनी ही स्मूथनेस आपको यहाँ पे नजर आएगी। आप देख सकते हैं बिल्कुल इजीली। और यहाँ से आप इसको टेपर कर सकते हैं और यहाँ से आप इसको टेपर हुए कर्व डाल सकते हैं अगर आप कर्व करना चाहते हैं इसे, और यहाँ से आप इसे ट्विस्ट कर सकते हैं। देखो अब अगर आप ट्विस्ट करेंगे, अगर मैं इसको कम करूं, ये देखो अगर आप ट्विस्ट करेंगे तो देखो कुछ इस तरीके का आपको वहां पे इफेक्ट नजर आता है।
क्लियर है? तो ऐसे करके आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ से यूज कर सकते हैं कि किस तरीके से आपको ये चाहिए। और यहाँ से आप एंगल दे सकते हैं कि अगर आपको किसी और एंगल पे इस चीज़ को ट्विस्ट करना है तो। तो ऐसे करके आप extrude अलोंग विद एक्सिस कर सकते हैं, किसी भी फेस को आप extrude कर सकते हैं अलोंग विद किसी भी spline के। ओके, सो ये था आपका extrude along spline. So thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.